उड़ती हुई तितली की रंगीन परछाई रह जाती है फूलों में। वैसे ही तुम एक तस्वीर के जैसे छाए हो इन गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बताऊंगी liquid fertilizers के बारे में। बनाने में बहुत आसान है और पौधों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। सबसे पहले ये है पटेटो वाला। पटेटो के छिलके लेने हैं आपने, पानी में उसको रखना है दो दिन के लिए और फिर दो दिन के बाद में इसका जो पानी होता है ना, आपने वो पौधों को दे देना है। बता देती हूँ, इससे बदबू बहुत आती है, लेकिन पौधों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। फिर उसके बाद में ये एग शेल वाला, तो आपने क्या करना है, एग के शेल्स लीजिए, उसको क्रश करके पानी में डाल दीजिए। इसको भी दो दिन के लिए आपने रख देना है सेट होने के लिए। फिर उसके बाद में इसका भी पानी अगर आप पौधों को दोगे तो वो भी बहुत अच्छा होता है। जैसे कि हम सब जानते हैं अंडे की शेल्स में कैल्शियम होता है, पौधों के लिए वो भी काफ़ी अच्छा होता है। अभी ये रहा onion, तो यहाँ पर भी onion के छिलके लेने हैं आपने, उसको भी है ना पानी में रख देना है दो दिनों के लिए और फिर उसके बाद में दो दिन के बाद ये पौधों को देने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है। ये गुलाब के पौधों के लिए बहुत अच्छा होता है, स्पेशली इसकी वजह से गुलाब के पौधे में अच्छी फ्लावरिंग देखने के लिए मिलती है और ये पौधों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो मैं इनको टोरेनिया को भी देती हूँ, डायंटस को भी देती हूँ। मेरे पास जितने भी flowering प्लांट्स हैं ना, मैं सबको ये वाला पानी देती हूँ। इस तरीके के liquid fertilizers मैं रोज़ रोज़ उनको देती रहती हूँ, तो उसकी वजह से इनको मिट्टी से अच्छा पोर्शन मिलता है। अब मेरा ऐसा है कि मिट्टी के लिए मैं इससे कोई पर्टिकुलर मिक्स नहीं बनाती वर्मी कंपोस्ट वगैरह डालकर, इसलिए जो न्यूट्रिएंट्स है ना वो मुझे इसे ऊपर से ऐड करने पड़ते हैं। तो मैं नॉर्मली onion, पटेटो या फिर अंडे के शेल्स का liquid fertilizer बनाकर ही देती हूँ। आप अगर चाहो तो सरसों की खली वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसको डाइल्यूट करके देना होता है, नहीं तो वो पौधों को भी जला सकता है। तो ये हो गया liquid fertilizers के बाद बारे में। ये बहुत बनाने के लिए आसान होते हैं, किचन वेस्ट से हम इसे ईजीली तरीके से बना सकते हैं। आप देख रहे हो मेरी फ्लावरिंग वगैरह भी काफ़ी अच्छी हो रही है और मेरे रोज़ को भी बड्स आ गए हैं इसकी वजह से। तो liquid fertilizers कमाल के होते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी नॉर्मल वाली दाल की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके तड़के के लिए मैंने राई, ज़ीरा, हल्दी डाल दी क्योंकि उबालते समय मैं डालना भूल गई थी। इसके अलावा मैंने अंदर कड़ी पत्ता डाला है और कड़ी पत्ते के अलावा इसके अंदर मैं डालूँगी लहसुन की कलियाँ कटी हुई बारीक बारीक हिस्सों में। इसके अलावा मैंने नॉर्मली टमाटर भी डालती हूँ, लेकिन आज मैंने नहीं डाला, मैंने बस यही तड़का बना दिया। शायद मैं आलस कर रही थी मैं बेसिकली, तो इस वजह से मैंने टमाटर नहीं ऐड किया, लेकिन टमाटर की वजह से भी बड़ा अच्छा स्वाद आता है दाल को। तो ये मेरी नॉर्मल गो टू वाली रेसिपी है और हम लोगों के घर में यही पसंद की जाती है। इसकी थिकनेस मैं मीडियम ही रखना पसंद करती हूँ, जिसे घर में पसंद किया जाता है। तो यहाँ पर है ना, मैं आपको एक hair mask की रेसिपी बताती हूँ। तो जब बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे ना, अगर आपको hair mask अप्लाई करना है तो सबसे पहले aloe vera gel ले लो। यहाँ पर मैं मामा अर्थ वाला यूज़ कर रही हूँ। इसके अंदर प्योरली एलोवेरा नहीं है, और भी केमिकल्स वगैरह है, लेकिन ये अच्छा काम करता है। तो मैंने इसके यहाँ पर कुछ पंप्स ले लिए हैं। इसके अलावा मैंने castor oil ले लिया है। अब जैसे हम जानते हैं कि castor oil बहुत अच्छा होता है बालों के लिए, और जो एलोवेरा होता है ना वो भी बालों को बहुत अच्छी तरीके से नरिश करता है। castor oil के अंदर विटामिन ई होता है, तो जिसकी वजह से बाल बहुत अच्छे हो जाते हैं, काफ़ी स्ट्रांग हो जाते हैं। तो आपने इसे अपनी रूट्स पर अप्लाई कर लेना है और एंड के टिप्स पर भी अप्लाई करना है और फिर उसके बाद में आधा पौना घंटा रख कर इसे आसानी से धो देना है। तो उसकी वजह से बालों की जो ग्रोथ होती है ना, बहुत ज़्यादा प्रमोट होती है। ये बहुत अच्छा वाला hair mask है, प्लीज़ कभी ट्राई कीजिएगा। अभी विंटर्स चल रहे हैं ना, तो हमें से अक्सर औरतें क्या करती है कि अपना हैंड्स की बिल्कुल भी केयर नहीं करते, मतलब कि बर्तन धो लिए कोई बात नहीं, मॉइस्चराइज़ नहीं कर लिया, ऐसे ही है, हाथ फटे पड़े हैं, इसकी वजह से हाथ है ना बिल्कुल एकदम बेजान से हो जाते हैं। तो मैं नॉर्मली डेली बेसिस पर रेगुलरली अप्लाई करती हूँ मॉइस्चराइज़र को, कोई सा भी मॉइस्चराइज़र ले लो। मैं यहाँ पर डव का यूज़ करती हूँ। अगर आपके पास में मॉइस्चराइज़र अवेलेबल ना हो, वैसलीन यूज़ कर सकते हो या फिर शुद्ध देसी घी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर नॉर्मल कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो, कुछ भी, लेकिन हाथों को मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें से अक्सर औरतें इस पर ध्यान नहीं देती, लेकिन जस्ट अ रिमाइंडर, प्लीज़ अपना मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए। अच्छा, अभी यहाँ पर है ना, ये जो आप देख रहे हो ना, मेरे जो मेरा जो गद्दा था उसको अस्तर नहीं डाला हुआ था मैंने। तो मैंने क्या किया, मेरे पास दो पुरानी चादरें थी, तो मैंने उन चादरों को सिलकर एक खोल बना दिया और फिर उसके बाद में मैंने उसको चढ़ा दिया अपने गद्दे के ऊपर। ना ये अलीज़ा यहाँ पर है ना <laughs> बड़ी परेशान कर रही थी मुझे, तो इसको मैंने खड़ा किया था अपने गद्दे को और उसके ऊपर मैंने ये खोल चढ़ा दिया। इसको बनाया मैंने कॉटन की चादर से, तो उसकी वजह से मैं लेदर डालती हूँ अपने बिस्तर के ऊपर, क्योंकि कभी कभी बच्चे सुसु वगैरह कर देंगे, कह नहीं सकते, इसलिए मैं ना अपने बेड के ऊपर लेदर भी डाल देती हूँ। तो उस वजह से ये जो कॉटन की चादर है ना, वो लेदर को अच्छे से होल्ड करके रखती है। तो ये वाला लेदर यहाँ पर मैं अपने बेड के ऊपर डालती हूँ ताकि मेरा गद्दा गंदा ना हो। अस्तर के लिए आप भी ये वाला आइडिया कभी इस्तेमाल करके देखना, दो चादरों को एक साथ में ही सिल दो। नॉर्मली पहले मैं दुपट्टे वगैरह से बनाती थी, बहुत झंझट होता था। तो वेल यहाँ पर है ना, मैंने अपना ये एक जो लेदर है मैंने उसको बिछा दिया है। अभी जब तक बच्चे बड़े नहीं हो जाते ना, तब तक बिस्तर पे मेरे हिसाब से लेदर रहना ही चाहिए। और इसको सेट करने के लिए मैं क्या करती हूँ, थोड़ा गैप रखती हूँ, उसके अंदर लेदर डालती हूँ और फिर उसके बाद में गद्दा खिसका देती हूँ। और चादर को लगाने के लिए भी मैं ऐसे ही करती हूँ। इस वजह से है ना, बच्चे कितनी भी उछल कूद कर ले बेड के ऊपर, लेकिन जो चादर है या फिर जो लेदर है वो बिल्कुल भी नहीं हिलता। तो इस तरीके से मेरा बेड तैयार है। तो आप भी ये वाली जो टिप है ना यूज़ कर सकते हो अपनी डेली लाइफ के अंदर, जिसकी वजह से बेड के ऊपर से शीट कभी भी नहीं हिलेंगी। ना मुझे अपने रूम को डेकोर करना बहुत ज़्यादा पसंद है, एज यू कैन सी. तो मुझे है ना मेरी शादी में कुछ गिफ्ट्स के तौर पर ये शो पीसेस मिले हुए थे, मैंने सब लगा दिए, सबको शो ऑफ करना स्टार्ट कर दिया मैंने, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और जैसे कि देख सकते हो मेरे पास में वो हैंड बैग भी पड़ा हुआ है, मैंने उसको भी लगा दिया। तो मुझे डेकोर करना बहुत ज़्यादा पसंद है अपने रूम को, अपने कमरे को। ये जो पेंटिंग है ना, मैंने बहुत साल पहले बनाई थी, इसको मैंने ग्लू से, ग्लिटर से और पेंट से बनाया था। कितनी सुंदर है, मतलब और अभी तक वैसी की वैसी है, इसका फ्रेम टूट गया, लेकिन मैंने ग्लू गन अभी नई वाली ली हूँ तो मैंने उसको स्टिक किया और मैंने उसको अपनी दीवार पे टंगा दिया। ये पंख मुझे परिंदों के पंख जमा करना अच्छा लगता है। कभी कभार सुबह मैं मॉर्निंग वॉक पर जाती हूँ ना तो मुझे अक्सर मिल जाते हैं तो मैं घर पे ले आती हूँ। बाय the way मोर पंख मुझे मेरी बहन ने ला कर दिया। यहाँ पर वो मनी प्लांट का भी रखा है मैंने, ग्रीन और ब्लू बहुत सुंदर लग रहे हैं सीरियसली। तो मुझे अच्छा लगता है इस तरीके से कॉर्नर अपना तैयार करना। और है ना, दोपहर में बंदर आज फिर से आए थे, लेकिन ये बंदरों की जोड़ी देखकर मुझे बड़े प्यारे लगे ये बंदर। तो जो फीमेल बंदर है ना, उसको अभी अभी बच्चा हुआ है और जो मेल बंदर है ना, वो अपनी बंदरिया का और अपने बच्चे का बड़े अच्छे से ख्याल रख रहा है। तो वो तो वो देख कर है ना बड़ा अच्छा लगा। वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिए। मेरे लिए कोई सजेशन हो तो कमेंट करके बता सकते हो और कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो वो भी पूछ सकते हो। और मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में।
उड़ती हुई तितली की रंगीन परछाई रह जाती है फूलों में। वैसे ही तुम एक तस्वीर के जैसे छाए हो इन आँखों में। हो जाना तुम जो मेरा ख्वाब हो।